नमस्कार दोस्तों 12,460 Shikshak Bharti में 8 मई को होने वाली सुनवाई को लेकर जो सच्चाई मैंने आपको बहुत पहले बता दी थी वो आज कहीं ना कहीं किसी स्तर से सामने आ चुकी है। आप सभी को चैनल की बातों पर विश्वास नहीं होता है, लेकिन आने वाले समय पर वो चीज़ें सही निकलती। मैंने आपको बताया था कि 12,460 Shikshak Bharti में जो एडवांस लिस्ट आई है, ठीक है, जो लिस्ट आई है एडवांस लिस्ट, उसमें 12,460 Shikshak Bharti का मामला लिस्ट नहीं है। ऐसे में संभावना 99% कम हो गई है कि मामला अब 8 मई को नहीं सुना जाएगा, जिस पर आपको बहुत सारी टीमें गुमराह कर रही थी कि ऐसा कुछ नहीं है, दूसरे लिस्ट में मामला आ जाएगा। लेकिन दोस्तों, इससे पहले भी कई बार सुप्रीम कोर्ट में 12,460 Shikshak Bharti में ये चीज़ें हो चुकी हैं कि एडवांस लिस्ट में मामला नहीं आया है तो फिर सुनवाई नहीं हुई है, दूसरे लिस्ट में भी मामला लिस्ट होकर नहीं आया। वही स्थिति इस बार भी बन रही थी, ठीक है। और इसको लेकर बहुत सारे लोग ये भी आपको बता रहे हैं कि 8 तारीख को स्कूल आवंटन हो जाएगा, जबकि ऐसा भी कुछ नहीं होने वाला है। आप एकदम समय आने पर ही समझ पाएंगे चीज़ों को, क्योंकि पहले से सच को आप हजम नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो फिलहाल 8 तारीख को सुनवाई ना के बराबर स्थिति बन चुकी थी, लेकिन टीम के माध्यम से, एक टीम के माध्यम से जो है 12,460 Shikshak Bharti में 8 मई को सुनवाई हो, इसके लिए मामले को लिस्ट कराया गया है। जी हाँ, बहुत बड़ी अपडेट है, मामले को लिस्ट करा दिया गया है, कोर्ट को अवगत करा दिया गया है कि आपने 8 मई के लिए सुनने के लिए कहा था, तो ऐसे में 8 मई को मामला लगा दिया जाए। ये एक एप्लीकेशन दायर की गई है एओआर के माध्यम से और जूनियर अधिवक्ताओं के माध्यम से। तो ऐसे में अब चांसेस बन सकते हैं कि जो सेकंड लिस्ट आने वाली है शनिवार को, जैसा कि मैंने कल के वीडियो में आपको बताया था, तो शनिवार को जो लिस्ट आने वाली है उसमें हो सकता है कि जो मामला है वो 12,460 Shikshak Bharti का लिस्ट होकर आए। लेकिन एक चीज़ का यहाँ पर विशेष ध्यान दीजिएगा कि मामला अगर लिस्ट में ऊपर की तरफ लिस्ट होकर आता है, ठीक है, ऊपर की तरफ लिस्ट हो-, होकर आता है तो चांस रहेंगे कि मामले पर सुनवाई होगी। अगर मामला बहुत नीचे, बहुत लास्ट में उसका नंबर लग कर आता है, क्योंकि लिस्ट भी कराया गया है, ठीक है, मेंशन भी कराया गया है, तो फिर समझ लीजिए कि लिस्ट होने के बाद भी मामले पर सुनवाई नहीं भी हो सकती है। दोनों चीज़ें हैं। बाकी लिस्ट का इंतज़ार करते हैं। आज आपका गुरुवार हो चुका है, एक दो दिन में लिस्ट आपको शनिवार तक, मैक्सिमम शनिवार तक पूरी लिस्ट जो है संभावना है देखने को मिल जाएगी। और वो आते ही हम आपको पूरा स्पष्ट जानकारी दे देंगे कि मामला लिस्ट हुआ है तो किस नंबर पर हुआ है, नहीं हुआ है तो क्यों नहीं हुआ, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो ये कुछ अपडेट थी 12,460 Shikshak Bharti को लेकर। ऐसी अपडेट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक शेयर करिए। धन्यवाद।